नमस्कार जहन बंदे मातरम दोस्तों एक पार फिर से हेम शर्मा चुरा बैली जिला चंबा हिमाचल परदेश से आपके अपने यूटूब चैनल तुशी एक बरदान में आप सब का हर्दिक अभिनान्दन स्वागत करता हूँ तो दोस्तों आज जो मैं अपने बगीचे में जीवमरित डाल रहा था तो मैंने सोचा क्यों आप लोगों के साथ मैं शेयर करूं कि कैसे मैं नीचे जो जमीन पर अपने सेव के पेड़ों में जीवमरित डालता हूँ कैसी बेवस्ता मैंने बनाई हुई है क्या मैं तने के पास डालता हूँ या मैं तने के दूर डालता हूँ तो यह सारी जो जानकरी है मैं आप लोगों के साथ अपने बागवान भाईयों के साथ साजा करूँगा आप भी अपने स्तर पर अपनी बागवानी में अपने experience के अनुसार अपनी समझ के अनुसार कुछ न कुछ जमीन में डालते होंगे कोई गोबर डाल रहा है कोई जैविक के नाम पर डाल रहा है कोई रिसानिक के नाम पर कुछ न कुछ डालता ही है निरंतर में जब से मैंने सभाष पालेकर काशिवर अटेंड किया है उसके बाद जो है मैं निरंतर अपने बगीचे में जी मौमज डालता हूँ बागवान साथियों जैसा कि आप देख सकते हैं आपके सामने जो पेड दिखाई दे रहा है और दूसरा पेड हमारा इस तरफ है और एक इस तरफ है पेड तो जैसे हमारे पास बगीचे में बवस्ता है उस बवस्ता के अमसार हमने क्या काम किया है जो ड़लान होता है बगीचे में उसके बिपरी जो हमने ऐसी नालियों की बवस्ता बनाई हुई है यह देख सकते हैं कुछ में इसमें बगीचे में च्टकी होते हैं कटिंग के उपरा वो भी डाल देते हैं यह मानु 노ट होता है उसको भी ऑम इसमें डाल देते हैं यहां तक मैं आपको धञाओंगा ऐसी नालियों दिखांगा जहांपर हमने घर की जो बेस्टी चीजे होती हैं सड़ने वाली वो भी हमने इस नालियों में कैसे डाली होती है तो इसी नालियों में जो हम जी मामरेत डालते हैं तो 2,18 से पहले मैं भी ऐसे गुड़ाई करता था आप देख सकते हैं कुछ आपको दिख रहा होगा यहां तक जो है हमने गुड़ाई की थी पुराने निशान अब जो है बिल्कुल मैं गुड़ाई नहीं करता तो ऐसे ऐसे हमने कम सब 60% जो नालियों का काम करके छोड़ा यहां देए सकते हैं जो हमने गंप घैरग डाल के रखी है अइसी जो भी होता है बैस्टीज बगीचे में हम इसमें डाल देते हैं और जो छोटे पौदे हैं वहां पर हमने घास की मोशींक की हुई है ऎस तो नहीं इस महीने जो आतात नया सी जो बसंत का जो मौना आता तो नई घास तो हमगो। काम नीं करते हैं आगजराने का यह जो लूग न्हीं काम निया हुए है यह जा गवर्फुरी बोलता है हमारे यहां बोली होती है रहां पर इसको क्वाल्यören जाहा है यहां जम हमें कई काटकर के रखा हुआ है । हम यहां मल्चिंग में काम लाते हैं जो नई हमने भी जो पौदे लगाई हुए हैं तो और भी दिखाता हूं में आपको जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर कुछ एप द्रीक भी को बना ईए ये पेट है और देखिए दूसरा पेड़ वहाँ पर है तो यहां पर भी आपको नढ़ी देखने को मिले िबन गेता में टीई सकते हैं मिनली में hen来 चलता हूं यह को स्पेस्टे सी बेखिन से खनके में ब्यून्या जैसे किसी गद्धिया के ऊपर चल रहा हं तो हो था क्या है कि जिब जितना भी बारिश का पानी आता है तो वह बहके जो इस नालियों में जमा हो जाता है और वह सारा जो पानी होता है धर्ती माता की कोख में जाला जाता है जो भी कैंचु ने छिद्र के उद्र नीचे पाले का खेती मता है कि 14 फुट नीचे से जो है कैंचु वह एक्टिव होत असंग के चेद हो जाते हैं तो बस उस असंग के चेद उसी के तौर रहा पानी जो है ये तर्थिमा के बेट में चला गाता है तो आप देख सकते हैं ये पत्ते पद्धे वगारा हम नहीं उठाथे ये पत्ते ये देखे ये दाए-पाएं के जो बहुत है ये से यह दूसरी यह पत्ते Früh 3 नहीं तो जहां पर नाल इनल्या नहीं बनिए वहां पर हम ऐसे जीममर्त पिसंते हैं दालते हैं अब फिन सकते हैं लिगाम क। कोई कंवी है जैँ अब मैं आपनَ मुढ में याशे बना आ अपने मुण और ग्रोट question सा मैं। क्यों करदा हैं अगर आपका यहां चाहते हैं हैं हिस तरह से घंड पर सिक्णा होगा हुए तो मारी इस त्रै कि हमक्रों कि दोव शीक्रतर हो बोने हैं तो हम बैद्र को तरह स्कें पर तौक हैंगे जहां चैन्च सुझारों करना है कई जगा जो हमने नालिय बढ़ा के रखिए कई जगा भी जो हमने बढ़ानी है यह देखें बिलकुल जो बॉंटरी है एक खेट को छोड़कर दूसरे खेट की यहां पर जो है नाशपती का पेड़ है और साथ में जो है नाली है तो यहां से इसकी जड़ खुद आएगी यह हम यहांपर जो बीजो को चाहिए होता है यहां पर जो बीकेंचुन की दウर इचु जो इस तने बी जो श्रीन के अंदर जो निवट्रिंट पोशकता-थो हैं जो यहां पर छोड़े होते हैं बिश्टा के रूप में पर पेड़ भोशकशा खुद खुद ले लेते हैं कि यह जी पामरत है बनाई है हमने मतलब दूर है क्योंकि बगीचे में बनाने की बिवस्ता नहीं है तो है ऐसे हम बाल्टियों में ढोना पड़ता है ऐसे डबों में तो यह हमने जगर खा हुआ है जैसे यह है तो पास इसके उपर हम ऐसे ही डालेंगे इसकी कोई इल्यमिंट नहीं है ऐसे ऐसे चिपकाव करते रहते हैं हैं कई बार तो महीने में दो बार भी डाल देते हैं कई बार समय नहीं मिलता तो महीने में फिर एक बार भी हो जाता है क्योंकि आपको बता है आप भी काम करते हैं अपने बगीचे में तो जरूरी नहीं कि एक समान नहीं रहता है सब कुछ यह जैसे इसके उपर हम ऐसे चिड़केंगे और जैसे यह यह यहां पर भी ऐसे चिड़केंगे यह जिए यह जैसे मरी डाल सकते हैं ऊपर इसकी अपने एक रेश होता है क्योंकि कछलीग करते हैं उसका जो माप है वो अलग है जब लग बड़ता जाता है तो उसकी वीडियो मेंस मेंस मेंपर आपको देता रहूंगा आप देख सकते हैं ये सामने जो है पेड़ है अखरोट का और इसकी मल्चिंग जो है हमें बाइच चोईस इस नाली में आटमेटिक पड़ गई है तो घर में जो सफाई करके या जो सड़ने गलने वारी जो चीजें होती है बेस्टेज उसको भी आप नाली में ही डालते हैं नालियों को हम समय समय पर जो भी होता हम डालते रहते हैं देखिए ये पेड़ है परेवी नाली बनाई हुई है और इसके सामने भी तो यहां पर भी नाली है यह रूर स्टॉक है M793 जिसकी उपर सूपर जीव की ग्राप्टें हुई है तो लगाने के बाद मैंने कोई इस तो ठीक यह कुल में लाके क्योंकि पुराने पौदे से यहां पर एकदम से नई चलना मुश्किल रहता है यहां पर वाइल के पेड़ से जो खदम हो चुके हैं बारबारी हुई थी पीछे दो जार ठार हो नहीं में तो फिर उसको हमने दुबारा से पेड़ों को ठायनी का आज़िता हो कि तो जो गत्य होते हैं में उसको मल्चिंग के तौर पर पीछा बन होता है यहां पर जिवा मरता भी काम करेंगा जब अंधेरा होगा हम जब पकड़ा हुआ है तो यस नाली में अगर दो नीटरसे लिचा उत शिड़का हो जाता था तो हम दो लीटर ही डाले बाकि जो अकरमान लो छोटे एक दो दूसाल के होते हैं तुसमें आदा यूटर भी चला जाता है आदा यूटर से जाता भी जाता हो क्यों कि हम तो सीधा छिड़काव करते हैं बाकी नुकसान तो कोई सी बहुत ज्यादा हमें मिलते हैं तो मैं भी कभी भी जीवामरत के छलकाव नहीं करना चाहिए तो बागवान सात्यों यह थी छोटी सी जानकरी कि जीवामरत मैं जो अपने पेड़ों को कैसे देता हूं तो आपको यह जानकरी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और यह जानकरी जो और बागवानों के पास भी पहुंचे जो जो आने वाले समय में या अभी से मतलब मन बना के रखा हुआ कि हम भी प्राकरत क्यती करेंगे यह जानकरी उन लोगों को तक भी साज़ा हो तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और आप चैनल के हिन बंदे मातरम